तो अब बुलिटन में हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के जिस तरह से वहाँ पर राजनीतिक डल ने तक्ता पलट के लिए मुहीम छेड़ दी है तक्ता पलट के समन्थन में वहाँ की मुव उन पार्टी ने पोस्टर्ज और बैनर्ज लगाए हैं और इन बैनर्ज और पोस्टर्ज में पाकिस्तान के आमी चीफ राहिल शरीफ से मार्शल लौ वहाँ पर लागू करने की मांग की गई है पार्टी ने लाहोर, कराची, पिशावर, क्वेटा, रावलपिंडी, फैसलाबाद, सरगोधा समेथ 13 शेरों में पोस्टर्स और बैनर वहाँ पर लगाए है पार्टी के सेंट्रल चीफ अली हाश्मी ने दलील ये दी है कि 40 दिन तक पीम नवाश शरीफ की पाकिस्तान से गैर मौजूद की इस बात का ही सुबूत है कि यहां लोगतांत्रिक सरकार की कोई जरुरत नहीं है इन बैनर पोस्टर्स पर पाकिस्तान सेना की तरफ से कोई भी प्रतिक रिया हलाकि नहीं आई है पाकिस्तान में होगा तखता फलत सेना फिर संभालेगी सकता राहिल शरीफ का होगा राज पाकिस्तान में लगेगा मार्शल लाज क्या पाकिस्तान में एक बार फिर सेना का कब्जा होगा क्या आर्बी चीफ राहिल शरीफ पाकिस्तान में मार्शल ला लगाएंगे यह सवाल उन पोस्टर्स के बाद उठ रहे हैं जो इन दिनों पाकिस्तान के अलग-अलग शहरों में लगाए गए हैं। इन पोस्टर्स के बाद पाकिस्तान में एक बार फिर से सेना के शाषन की अटकलें लगने लगी हैं। साथ इसाथ आइस्थिर्ता से जूज रहे पाकिस्तान में राजनेतिक माहौल भी गर्माने लगा है। पाकिस्तान के पंजाब की एक छोटी और कम पहचानी जाने वाली राजनेतिक पार्टी में देश के 13 शहरों में पोश्टर लगाते हुए सेना प्रमुख राहिश शरीफ से रिटार्मेंट न लेने और देश में मार्शल लॉर लागू करने की मांग की है। पाकिस्तान के कराची, पेशावार, क्वेचा, रावल पिंडी, फैसलाबार, सार गोधा और हैदराबाद जैसे प्रमुख शहरों में भी ये बैनर लगाए गए हैं। ये पहला मौका नहीं है जब आर्मी चीफ से पाकिस्तान में मार्शल लॉ चलाने की बात कही गई हो। इससे पहले भी पाकिस्तान पार्टी ने आर्मी चीफ राहिल शरीफ के लिए कैमपेंच चलाया था और उनसे अपने रिटार्मेंट पर फिर से विचार करने को कहा था। पार्टी की सेंट्रल चीफ और्गनाईजेशन अली हाश्मी ने पाकिस्तानी अगबार डॉन न्यूस से कहा है। हमारा लक्ष है कि जनरल राहिल शरीफ मार्शल लॉल लागुकर सरकार की नीती निर्माड की निगरानी करें। पाकिस्तान पार्टी की मुल्क में कोई खास मौजूदगी नहीं है। ये पिछले तीन सालों से इलेक्शन कमिशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है। पैसलाबाद बेस्ट बिजनस्मेन मुहमत कामरान इस पार्टी के चेर्मेन है। कामरान फैसलाबाद, सारगोधा और लाहौर में कई स्कूल और बिजनस चलाते हैं। ये पार्टी फरवरी में उस वक्ट चर्चा में आई जब देश में इसने पोस्टर और बैनर लगा कर राहिल शरीफ से रिटार्मेंट न लेने की अफील की। पाकिस्तान पार्टी के मुताबिक नवाज शरीफ देश से पिछले 48 दिनों से गायक थे। इससे साबित होता है कि पाकिस्तान में किसी राजनेतिक सरकार की ज़रूरत नहीं है। इस देश को जो चला रहा है उन्हे चलाते रहना चाहिए। हम लोग आर्मी चीफ के समर्थन में फैसलाबाद, लाहोर, कराची और सुकुर में रैली करने जा रहे हैं। हम उनसे गुजारिश करेंगे कि पाकिस्तान के लिए उनका रहना जरूरी है। जयान नहीं आया है। बिलचस्प यह है कि रातो रात देश के 13 शहर की एहम सड़कों पर ये होल्डिंग और बैनर लगा दिये गए। यहां तक कि कंट्रमेंट एरिया में भी ये होल्डिंग लगाए गए हैं। जबकि इस इलाके में सुरक्षा काफी कड़ी होती है। फि कहीं पाकिस्तान की आवाम राहिल शरीफ के पक्ष में सड़कपना निकल जाए। इंटरनेशनल डस्क इंडिया 24-7। वैसे पाकिस्तान में तक्ता पलट होना कोई नई बात नहीं है। विभाजन के बात से पाकिस्तान में अब तक चार बार तक पलट हो चुका है। और च भारत के पड़ों से मुल्ख पाकिस्तान पर एक बार फिर मार्शल लॉक की तलवा लटक रही है। एक बार फिर यहां पर सेना के शर्षन की मांग उठने लगी है। पाकिस्तान में इस वक्त प्रधान मंतरी नवाज शरीफ नहीं है। ऐसे हालात में पूरी दुनिया की न पूकरों से यहां लोकतंद को लहु लुहान होते लोगों ने देखा है। एक बार उसकी आहर दीरे-दीरे सुनाई पड़ने लगी है। सत्ता पर पकड कमजोर होने लगी। उसी जियाउल हक ने 1978 में भुट्टो का तख्ता पलट करके खुद ही पाकिस्तान की कमान समाल ली। साल भर बाद ही भुट्टो को फांसी पलटका दिया गया। उसके बाद 1988 में जियाउल हक की विमान दुगट्टा में मौत होने से पाकिस्तान में फोजी हुकूमत रही। बाद में चुनाव तो कई बार हुए लेकिन पाकिस्तान हमेशा लड़ खडाता ही रहा। दुन्या ने एक बार फिर पाकिस्तान में फोजी हुकूमत तब देखी जब 1999 में ततकालिन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को बेधखल करके आर्मी चीफ परवेश मुशरफ ने स इंटरनेशनल डेस्क इंडिया 24-7 तो वहीं पाकिस्तान के पिशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर आतंकी हमले के मास्टर माइंट को मार गिराया गया है और ये हम नहीं बलके खुद पाकिस्तान के आला अधिकारी दावा कर रहे हैं आधिकारियों का ये दावा है कि आर्मी पब्लिक स्कूल में हमले के मास्टर माइंट को अमेरिका ने अफगानिस्तान ने ड्रोन हमले में मार गिराया है एक रिपॉर्ट देखिए तो अब बात करेंगे हम इस बुलिटिन में नेपाल की भी और ये भी बात करेंगे जहांपर एक बार फिर से राजनीतिक संकर पैदा हो रहा है साथ ही आपको बताएंगे वो कौन सा क्रिकिट खिलाड़ी है जो पी शादी की हाट ट्रिक को लेकर इन दिनों चर्चा में है लेकिन पहले बात चीन की करते हैं साउट चाइना सी को लेकर चीन को करारा जटका लगा है इंटरनाशनल कॉर्ट आफ आर्बिटरिशन ने साउट चाइना से डिस्प्यूट पर चीन के खिलाब फैसला सुनाया है हाला कि चीन ने कॉर्ट के फैसले को माने से इंकार कर दिया है जिस साउट चाइना सी को चीन अपी जागीर समस्ता है जिस साउट चाइना सी पर वो दावा करता है जिसे लेकर उसने दुनिया के सामने युद जैसा माहौल बना रखा है उसी साउट चाइना सी को लेकर जैगन को करारा जटका लगा है साउथ चाइनसी पर दावा करने वाले चीन को हेक की इंट्रनेशनल कोट अफ आर्टीबुशन से करारा जटका लगा है कोट ने साउथ चाइनसी डिस्प्यूट पर चीन के खिलाफ फैसला सुनाया कोर्ट ने साफ कर दिया कि इस इलाके पर चीन का कोई एतिहासिक खग नहीं है, हेग ट्रिबूनल ने कहा चीन का ये दावा करना कि साउथ चाइना सी पर उसका एतिहासिक हग है कताई सही नहीं कहा जा सकता चीन ने आइलेंड के इसकारबरो शोल इस्प्रेटली आइलेंड ग्रुप पर फिलिपीन्स के फिशिंग राइट्स में बाधा डाली। चीन का इस्प्रेटली आइलेंड पर एक्स्क्लूसिब एकोनॉमी जोन बनाने का भी कोई हक नही। इंटरनेशनल कोर्ट ने अपने फ अंक्लोस के मताबिक आइलेंड में 12 नॉटिकल माईल की रेडियस में कोई भी देश अपनी आक्टिविटी रख सकता है। आपको ये भी बता दें कि चीन यहां के 90 फीसिती हिस्से पर अपना दावा करता रहा है। फिलिपीन्स ने चीन के खिलाफ पिटिशन दायर की कि स्ट्रेटिजिकली एहम माने जाने वाले इस इलाके में चीन ने रिसोर्से का जरूरत से ज़ादा यूज किया है। फिलिपीन्स ने 2013 में इंटरनेशनल कोड में चीन के खिलाफ केस दायर किया था। फिलिपीन्स ने अपने 15 पॉइंट्स में चीन के South China Sea में स्टीटस प लाइन बताता है फिलिपीन्स का दावा है कि बीते 79 सालों से चीन का साउथ चैना सी के 85 फिस्दी हिस्से पर कबजा हो चुका है फिलिपीन्स ने सुनवाई में कहा था कि एक्स्ट्रा 200 नॉटकल माईल तक फिशिंग या दूसरी गत्विधियों की पर्मिशन दी जानी चाहिए हला कि चीन ने सुनवाई से ये कहते हुए बैकाट किया कि इस मुद्दे पर फैसला सुनाना धेक के अधिकार शेत्र में नहीं आता आपको बता दें कि चीन ने धीरे धीरे साओ्ट चाइना सी पर अपना कबजा का लिया था उसने वहां नकेवल आर्टिफिजल आइलेंड बना लिया बल्कि बड़ी तादाव में आर्मी डिप्लाई की वहावाई पट्टी भी बना ली चीन के साओ्ट चाइना सी में दबड़े को लेकर अमेरिका भी लगातार विरोध करता रहा है आईए अब आपको बताते हैं कि आखिर विवाद के असल वज़ा क्या है दरसल साओ्ट चाइना सी में तेल और गैस के बड़े भंडार दबे हुए हैं अमेरिका के मुताबिक इस इलाके में 213 अरब बैरल तेल और 900 ट्रिलियन क्यूबिक फीट नेच्रल गैस का भंडार है इस समुद्री रास्ते से हर साल 7 ट्रिलियन डॉलर का बिजनेस होता है चीन ने 2013 के आखरी में एक बड़ा प्रोजेक्ट चला कर पानी में डूबे रीफ एरिया को आर्टिफिशल आइलेंड में बदल दिया आपको बता दें कि साउथ चाइना सी के विवादित हिस्से पर 5 देश अपना-पना दावा पेश करते हैं वहीं ये पहली बार होगा जब साउथ चाइना सी के मुद्दे पर कोई लीगल एक्शन सामने आया है जाहिरे फैसले का असर 3.5 मिलियन स्क्वेर एरिया में फैले साउथ चाइना सी में चीन के कबजे पर पड़ेगा इंटरनेशनल डेस्क इंडिया 24-7 और बात करते हैं नेपाल के नेपाल में फिर से एक बार राजनीतिक संकट पैदा हो रहा है नेपाल की पुधान मंत्री के पी शर्मा ओली के नित्रतों वाली सरकार से Communist Party of Nepal के समर्थन लेने से सरकार संकट में आ गई है CPN माववादी के अध्यक्ष पशंड ने सरकार से समर्थन वापसी की गोशना करते हुए ओली सरकार पर पिछले समझोतों को लागू ना करने का आरोप लगा है प्रचंड का ये आरोप है कि ओली की पार्टी कॉम्मिनिस पार्टी ओफ नेपाल दोनों पार्टियों के वीच तैह हुए नौ बिंदू वाले समझोतों को लागू करने और मई में सरकार का मुख्या बदलने के फैसले को लागू करने में हिजक रही थी अब शीर्ष मावादी प्रचंड ने केपी शर्मा ओली को अपने नितरतुम में सरकार में शामिल होने के लिए कहा है मुखे में पक्षी पार्टी नेपाली कॉंग्रेस के समर्थन का भी दावा किया है वही नेपाली कॉंगे सिदन में सबसे बड़ी पार्टी भी है प्रचंड को सयुक्त लोकतांत्रिक मदेशी मोचा का भी समर्थन मिला था और अगर नेपाल की वर्तमान ओली सरकार इस सीफा देती है तो प्रचंड नेपाल के नए प्रधार मंत्री बन सकती है और वही इटली के पुगलिया के दक्षिनिक शेत्र में दो ट्रेनों के बीच टककर हो गई और इस हाथसे में 20 लोगों की मौत हो गई है जानकारी के मुताबिक आंध्रिया शेहर के पास एक ही लाइन पर चार कोच वाली दोनों ट्रेनों के बीच टककर में कई लोग घाल हो गई है हाला कि हाथसी के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है मौई इटली के प्रधान मंत्री मातेयो औरेंजी ने इस हाथसे पर दुख जटा है पाकिस्तानी कुकेट टीम के पूर कपतान इमरान खान ने शादी के पिच पर हैट्रिक पूरी कर ली है खबरों के माने तो क्रिकेटर से राजनेता बने इमरान खान ने लंडन में तीसरी बार निकाह कर लिया है इश्क में फिर बोल्ड हुए इमरान खान इमरान खान ने लगाई निकाह की हैट्रिक तीसरी बार दुल्हा बने इमरान खान कि क्रिकेटर से नेता बने इम्राण खान ने शाद्यों की हैट्स कर ली है इम्रान खान की तीसरी शादी की खब्रे पाकिस्तानी मीडिया में जोरू नयुः और नाम मर्यम है और उनकी बहन वुश्रा मानिका परिवार की बहूं माना जा रहा है कि बुष्रा इमरान खान की आध्यात्निक सलहाकार है। 63 साल के इमरान खान की नई बीवी भी तलाग शुदा है और उनके दो बच्चे भी है। जैसे ही पाकिस्तानी मीडिया में इमरान खान की शादी की ख़बरे सामने आई। सफाई के लिए इमरान खान भी सामने आ गए इमरान खान की पाठी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने इस खबर को एक अफवा करार दिया खुद इमरान खान ने भी अपने ट्विटर पर सफाई देते हुए लिखा मेरी शादी को लेकर ये अफवा बिलकुल आधार हीन है मैंने शादी नहीं की है मैं जब भी शादी करूँगा सब के सामने इसका एलान जरूर करूँगा और सारवजनिक्तोर पर जश्न मनाऊंगा पाकिस्तानी मीजिया में इमरान खान की तीसरी पत्नी को लेकर कयासों का दौड जारी है इमरान खान इससे पहले दो और शादिया कर चुकी है लेकिन किसी ना किसी वजह से वो खुशाल व्यवाहिक जीवन से महरूम ही रहे इमरान खान ने 1995 में ब्रिटिन की जैमिमा गोल्ड स्मिथ बाद में जैमिमा खान से शादी की थी लेकिन साल 2004 में वो अलग हो गय थे इसके बाद उन्होंने BBC की समवादाता रेहम खान से निकाह किया लेकिन उनकी शादी ज्यादा दिनों तक नहीं चल पाई थी रेहम के साथ 10 महीने बाद ही इमरान का तलाक हो गया था जानकारी के अनुसार रेहम इमरान की पार्टी तहरी के इनसाफ में दखल दे रही थी इस ख़बर के बाद से पाकिस्तान में इमरान को लेकर मज़ाग का दौर भी चल पड़ा है साथ ही सियासत भी तेज हो गई है खैर लंदन में क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये तो साफ नहीं है लेकिन हाल ही में आए इमरान कान के बयानों से ये तो साफ है कि इमरान कान निका के अपनी हैट्रिक के लिए तैयार है इंडिनाशनल डेस्क इंडिया 24-7 ग्रीज की खुबसूरत वादियों के बीच हुमा को अपने पती की याद सता रही थी इस गम और तनहाई को हुमा ने कैमरे में कैद किया उन्होंने हर लोकेशन की तस्वीर ली लेकिन सैड मूड में इन तस्वीरों को हुमा ने सोशल मीडिया पर साजह किया अब हनिमून की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई है हुमा और अरसलान की शादी को अभी एक साल भी नहीं हुए है इस बीच प्लान बना कि परिवार को साथ लेकर ग्रीज चला जाए लेकिन इस दौरान एक पीच फस गया एन वक्त पर पती अरसलान का वीजा कैंसल हो गया हुमा सदमे में आ गई पहली दफा तो उन्होंने सोचा कि प्लान ही कैंसल कर दे लेकिन पैसा बहुत खर्च हो चुका था ऐसे में पतनी ने बिना पती के हनीमून पर जाने का फैसला किया हुमा अपने सास ससुर, फुफी और चाचा के साथ ग्रीस गई हुमा के इस हनीमून की फोटो फेस्बुक पर वाइरिल हो गई है हुमा के दोस्तों और करीबियों के अलावा दूसरे सोचल मीडिया यूजर्स ने भी इस पर अपने कमेंट्स टाले हैं इन फोटोस को लेकर हुमा ने अपने पती को क्रेडिट दिया है दरसल सगाई के बाद हुमा के पती ने अपनी बुड़ा पोस्ट यात्रा के दोरान ऐसी ही सैट तस्वीरे भेजी थी और इसी से हुमा को ग्रीस टूर के दोरान ये आईडिया आया फोटोस देखकर ऐसा भी लग रहा है कि अब लड़कियां सचमुच अखेले हनिमून को इंजॉई करने का ट्रेंड फॉलो करने वाली है और अब ख़बर हॉंग कॉंग से है जहां माक्स केव नाम के एक डेर डेवल ने बिना किसी सुरक्षा इंतजाम के 25 मंजिला इमारत से दूसरी बिल्डिंग पर चलांग लगा दी और हुआ फिर क्या इस रिपोर्ट में देखिया महस पांच सेकेंड के इस वीडियो को जिसमें भी देखा हैरान रह गया 25 मंजिला इमारत से दूसरी बिल्डिंग पर कूदने की ये तस्वीरे इंस्टाग्राम पर धाई लाख बार देखी जा चुकी है इमारत की 15 सेंटिमीटर मोटी दिवार से दूसरी इमारत की दिवार पर कूदने का ये मंजर हॉंग कॉंग शहर के वॉर्फ रोट का है और अपनी जान को जोखिम में डाल कर करतब करने वाला ये शक्स ब्रिटिश डेरडेवल मैक्स केव है